आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जो कि NSP national scholarship portal है, उन्होंने जो कि स्टूडेंट्स जिन्होंने nsp या प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक या मेरिट कम मीन्स के लिए अप्लाई किया था, उनके अकाउंट में जो अमाउंट है वो इनिशिएट किया है कि डालना, पैसे डालना उनके अकाउंट में इनिशिएट किया है। आज हम वो स्टेटस अपने जो भी हमने रजिस्ट्रेशन की थी, अपनी जो एप्लीकेशन थी, उसका स्टेटस देखेंगे क्या हमारा भी जो पेमेंट है वो जनरेट हुआ है कि नहीं, हमारा जो टोकन है वो जनरेट हुआ है, पेमेंट इनिशिएट हुआ है कि नहीं। इसके लिए हम क्या काम करेंगे, हम यहाँ पे क्रोम में जाके क्रोम में जाके हम यहाँ पे लिखेंगे, आप देखो क्या लिखना है, पी एफ एम एस, और इस पे गो करके आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रैक NSP पेमेंट लिखा हुआ है। जो पहली साइट है इसके नीचे आ रहा है ट्रैक NSP पेमेंट। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको क्या काम करना है, आपको दो चीज़ें, या तो आपको अपना बैंक का नाम और अकाउंट नंबर दे के कैची लिखना है, वर्ड वेरिफिकेशन जो है तो सर्च करना है। अगर ये नहीं है, आप सीधा ही nsp जो आपकी एप्लीकेशन आईडी है और वेरिफिकेशन नंबर देना है वो लिखना है। यानी कहने का मतलब ये है कि बैंक और बैंक का नेम और अकाउंट नंबर लिखना है या लिखना है NSP आईडी, दोनों में से एक ही लिखना है। जो आपको सपोज़ मुझे यहाँ पे इस वक्त बैंक अकाउंट नंबर याद है, ये लिखो, देखो अब मैं यहाँ पे ये भी लिखा, वर्ड वेरिफिकेशन कर रहा हूँ। देखो मैंने ये तीनों स्टेप किए। देखो इसी तरीके से या आप NSP आईडी, फिर आपको बैंक नेम और अकाउंट नंबर लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे नीचे दिया हुआ है सर्च, मैंने जब भी सर्च पे देखो यहाँ पे payment not initiated for the, अभी मेरा पेमेंट इनिशिएट नहीं हुआ है। इस तरीके से आपको अगर आपका जो स्टेटस होगा वो इनिशिएट हुआ होगा तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ आएगा कि आपका टोकन नंबर जनरेट हुआ है और ये टोकन नंबर है, यहाँ लिखा आएगा payment initiated for the beneficiary. इस तरीके से आपको स्टेटस मिलेगा। अब आपको क्या काम करना है कि आप जो भी आप जिसको पेमेंट इनिशिएट हुआ होगा वो कमेंट में ज़रूर बताएगा कि हाँ मुझे पेमेंट इनिशिएट हुआ है, ताकि हमें भी पता लगे कि हाँ रियली कि जो कि nsp ने पेमेंट डालना शुरू कर दिया।